Hello friends, welcome to EduACS, your education mentor. दोस्तों, आज हम यहाँ पे हैं बात करने के लिए NEET UG एग्ज़ामिनेशन से पहले हमको क्या अपनी अप्रोच रखनी चाहिए फिजिकल और मेंटली। लास्ट ईयर जैसा कि आपने पता है कि लास्ट ईयर से हमारे भारत और भारत ही नहीं पूरे वर्ल्ड की जो अप्रोच है काफ़ी चेंज हो चुकी है। कोई भी चीज़ फिक्स नहीं है कि कोई समय पे चीज़ें होंगी। ऐसे में जो स्टूडेंट्स NEET UG की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप लोगों के सामने डेली नए नए चैलेंजेस आते हैं, नए नए क्वेश्चंस आते हैं और हम इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई क्या सही रास्ता है, किस तरफ चले, whether to take right decision और टू टेक रॉन्ग डिसीजन। तो इस आज के सेशन में थोड़ा सा आप लोग की काउंसलिंग करने की कोशिश करेंगे कि भाई NEET UG 2021 का exam की डेट ऑफिशियली तो अभी हमारे पास आ चुकी है कि फर्स्ट अगस्त को हमारा exam होने वाला है। और स्टूडेंट्स के पास जो भी सोर्सेज है, जो भी स्टूडेंट जिस भी सोर्स से अपनी पढ़ाई कर पा रहा है, whether that is a online और ऑफलाइन या सेल्फ स्टडी, आप अपनी पढ़ाई कर रहे हो। बट डेली हम न्यूज़ सुनते हैं, लोगों से बात करते हैं, घर वाले फैमिली मेम्बर्स से, फ्रेंड सर्कल से अलग अलग बातें पता चलती हैं। तो काफ़ी क्वेश्चंस हमारे माइंड में डेली आते रहते हैं कि इस यहाँ पे क्या करना चाहिए, इसका क्या होगा, ये एप्लीकेशन फॉर्म हमारे NEET UG के कब आएंगे, एग्जामिनेशन हमारा फर्स्ट अगस्त को होगा ही कि नहीं होगा, और आगे चीज़ें जा सकती है कि नहीं जा सकती हैं। और अभी कुछ क्वेश्चंस अभी आपके सामने फ्यूचर में भी और आना बाकी हैं जो अभी नहीं आए, जो लास्ट ईयर पे आए थे लेकिन वो समय पे आएंगे। तो ये सेशन में कोशिश, हमारी कोशिश यही है कि हम स्टूडेंट्स का मेंटल बैलेंस बना के चले और ये जो बचा हुआ टाइम है इस पे हमारी क्या अप्रोच रहे। जो स्ट्रेटजीज तो बेस्ट बहुत सारी रहती है, लेकिन जो बेस्ट स्ट्रेटजी आपके लिए रहेगी वो क्या रहेगी। जैसे कि हमारे पास अब एक हिस्ट्री होती है, हिस्ट्री से हम सीखते हैं कि पास्ट में क्या हुआ और उससे सीख के हम अपने प्रेजेंट को और अच्छा बनाते हैं। आपको पता होगा कि जो 2020 का जो exam हुआ था NEET UG का, काफ़ी कंट्रोवर्शियल हुआ था, because चीज़ें भी काफ़ी चैलेंजेस थी, सिर्फ हमारे लिए नहीं, गवर्नमेंट के सामने भी और सभी लोगों के लिए, बच्चों के लिए भी, सभी ने मिलकर उसका सामना किया। लास्ट ईयर क्या हुआ था, सब चीज़ शेड्यूल पे था, एग्जामिनेशन आपका होने वाला था फर्स्ट मई को, लेकिन एकदम से कोविड इंट्रोड्यूस हुआ, इंडिया में नहीं पूरे ग्लोबली इंट्रोड्यूस हुआ, बहुत सी चीज़ें बंद हुई, लॉकडाउन हुआ, बच्चे काफ़ी पैनिक हुए, रोज़ नए नए सवाल आ रहे थे, जो बच्चे अच्छी प्रिपरेशन कर रहे थे वो भी पीछे निकल गए। एग्जामिनेशन से होने से पहले काफ़ी रेवोल्यूशंस हुए, काफ़ी अलग अलग सोशल मीडिया पे काफ़ी प्रोटेस्ट किए गए कि एग्जामिनेशन को कैंसिल कराइए, एग्जामिनेशन को पोस्टपोन कराइए। इसमें काफ़ी बच्चे जो हमारे साथ मेंटरिंग कर रहे थे, जो हमारे कॉन्टैक्ट में थे, जिनकी हम प्रिपरेशन में देख रहे थे कि डिफरेंट कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में उनकी प्रिपरेशन में 650, 680 के आसपास नंबर आ रहा था और ये सब चीज़ों पे अपने आप को बैलेंस नहीं कर पाए और फाइनल जब स्कोर आया तो स्कोर स्लिप होकर उनका 450, 480 के आसपास स्कोर आया। तो यहाँ पे हम कुछ चीज़ें समझने की कोशिश करेंगे कि इस समय हमको क्या करना चाहिए। देखिए दोस्तों, ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है कि हमारा अभी तक जो एग्जामिनेशन की डेट है वो फर्स्ट अगस्त 2021 की है। बहुत ज़्यादा हो सकता है तो क्या चीज़ें हो सकती हैं यहाँ पे, इसमें क्या संभावना हो सकती है? फर्स्ट अगस्त से पहले एग्ज़ाम तो नहीं होगा, ये चीज़ बिल्कुल श्योर है। अगर कुछ बहुत फ्यूचर किसी को नहीं पता है, ना आपको पता है, ना हमको पता है, ना गवर्नमेंट को पता है, किसी को नहीं पता है कि फ्यूचर क्या होने वाला है। बट बहुत फ्यूचर डिपेंड करता है कि प्रेजेंट में हम क्या कर रहे हैं, उससे हमारा हमारा पर्सनल फ्यूचर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, ये सभी आप लोग को पता होगा। तो अगर कुछ ऐसी कंडीशंस हुई तो माइट बी पॉसिबल थोड़ा बहुत एग्ज़ाम आगे आगे जा सकता है, पीछे नहीं जाएगा, आगे की तरफ जा सकता है, लेकिन ज़्यादा संभावनाएँ दिखाई नहीं दे रही हैं इसके आगे जाने की। लास्ट ईयर सितंबर में पेपर हुआ था, तो अगर आप मान के चलो कि मैक्सिमम हमारा सितंबर तक ही पेपर हो, हो सकता है। लेकिन ये सिर्फ एक क्लॉज है, फैक्ट अभी ये है कि आपका पेपर फर्स्ट अगस्त को होने वाला है। जो कंडीशन चल रही है उसको देखते हुए ज़्यादातर ये लग रहा है कि इस महीने के लास्ट तक तो नहीं, लेकिन अप्रैल के बाद जो मई का मंथ आएगा, मई में आप लोग के एप्लीकेशन फॉर्म बिल्कुल आ जाएंगे एनटीए की वेबसाइट के ऊपर, और फिर आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हो। और उसके बाद फाइनली आपको पता है कि जब एप्लीकेशन फॉर्म हम फिल कर देते हैं तो फिर एडमिट कार्ड आता है। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के बाद फिर फाइनली हम एग्जामिनेशन सेंटर में जाते हैं, जहाँ पे हमारा पोटेंशियल चेक किया जाता है कि हमने क्या नॉलेज एक्वायर करी है, और वो नॉलेज फिर हम वहाँ पे हमारी चेक होती है। तो फ्रेंड्स, अभी आपके सामने बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे, बहुत सारे आप रेवोल्यूशंस देखने वाले हो फ्यूचर में। मैं आपको पहले से बता रहा हूँ because of my observation जो हमने पिछले लास्ट ईयर में देखा और काफ़ी अच्छे बच्चों को देखा जिन्होंने चीज़ों को ख़राब कर लिया, जो बहुत आगे जा सकते थे और वो पीछे चले गए। हमको पता है कि यहाँ पे मैं हूँ, यहाँ पे स्टूडेंट खड़ा है और यहाँ पे आपका एग्जामिनेशन है नीट का। तो फिलहाल और सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी रहेगी कि आप किसी भी माध्यम से पढ़ रहे हो, जो भी आपके पास सोर्स ऑफ स्टडी है, आप लगातार निरंतर कॉन्टिन्यूसली अपने काम पे, अपने मिशन पे लगे रहिए। You have to prepare yourself daily. जो भी आपका तरीका जो आपको सही लग रहा हो, जो आपको सूट करता हो, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, जिस टीचर से आप कंफर्टेबल हो, जिस वे से कंफर्टेबल हो, बस हमको पढ़ाई करते रहने हैं और अपनी नॉलेज को बूस्ट करते रहना है। और समय समय पे मॉक टेस्ट देते हुए टाइम फ्रेम में जो तीन घंटे का आवर होता है, तीन घंटे का आवर वर दे के अपने आप को बस इस तरफ ही फोकस रखना है। बहुत कुछ इसके बाहर भी हो रहा है, इसके बाहर ये आपकी पर्सनल लाइफ है, इसके बाहर बहुत बड़ा पूरा वर्ल्ड है। तो बहुत से लोग बहुत कुछ करेंगे। एग्जामिनेशन नहीं होना चाहिए फ्रेंड, उससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ऐसा नहीं हो सकता है कि नीट का एग्जामिनेशन ना हो, ऐसा नहीं हो सकता कि अब भारत आगे डॉक्टर्स प्रोड्यूस नहीं करेगा, ऐसा नहीं हो सकता है कि <clears throat> पूरा नीट ख़त्म हो जाए या पूरा सिस्टम ख़त्म हो जाए, चीज़ों को आगे बैलेंस कर सकते हैं। तो इन सब डिस्ट्रैक्शन से हमको बच के रहना है, क्योंकि जितना टाइम हम इस डिस्ट्रैक्शन पे देंगे उतना टाइम हमको यहाँ से अपना माइनस करना पड़ेगा। ठीक है, कोई प्रोटेस्ट चल रहा है, किसी सोशल मीडिया के ऊपर चल रहा है, आप पहले डिसाइड कर लो कि आपका फ्यूचर का एम क्या है, आपका गोल क्या है। आपको डॉक्टर बनना है कि एक प्रोटेस्टर बनना है, पहले आप डिसाइड कर लो। ठीक है, आपको पॉलिटिक्स में जाना है कि आपको मेडिकल लाइन में के अंदर जाना है, पहले आप डिसाइड कर लो। जो आपका एम हो उधर ही बढ़ना। अगर आपने अपने एम की तरफ एक कदम भी बाहर निकाला तो आपका फोकस टूटा, you are out of your way, जो कि हमने लास्ट ईयर काफ़ी बच्चों को देखा था। एक चीज़ आप समझ के चलो, जो भी हम अपन हर साल आप स्टैट्स देखते हो कि लगभग हमारे भारत में 16 लाख बच्चे एग्जामिनेशन देते हैं और इस एग्जामिनेशन में जब फाइनल रिजल्ट आता है तो लगभग 50% के आसपास अप्रॉक्सीमेटली स्टैट्स ये है कि 47 से 48%। ठीक है, तो यहाँ पे हम राउंड फिगर में बोल रहे हैं कि लगभग 50% बच्चे हर साल ऐसे होते हैं जो एग्जामिनेशन में क्वालिफाइड भी नहीं हो पाते। रीज़न क्या है? क्या ये बच्चे ख़राब है? नहीं, ये बिल्कुल गलत। अगर ऐसा कोई बोल रहा है तो बिल्कुल गलत बोल रहा है। एज अ मेंटर मैं कभी नहीं बोलूँगा कि कोई बच्चा ख़राब है। सभी बच्चे के अंदर बराबर पोटेंशियल होता है, सभी बच्चे बराबर होते हैं। बट ये क्वालिफाई इसलिए नहीं हो पाते बिकॉज जितना इनको डिवोटेशन देना है, जितना ध्यान देना है अपनी पढ़ाई के ऊपर, वो वहाँ पे दे नहीं पाते या देते नहीं किसी रीज़न से, डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, बहाना करते हैं, अपने साथ ही करते हैं, जिसकी वजह से ये बच्चे क्वालिफाई नहीं हो पाते हैं। क्योंकि अगर पेपर टफ होता तो इधर से बाकी बच्चे भी क्वालिफाई नहीं कर पाते, सभी लोग लैक कर जाते हैं। तो मैक्सिमम बच्चा ऐसा होगा जो नहीं चाह रहा होगा कि यार मुझे एग्जामिनेशन देना पड़े, किसी भी बहाने से हम बच जाएं, ठीक है, कुछ हम ऐसा कर लें। तो हमको कोई कुछ कर रहा है वो उसकी पर्सनल लाइफ है, वो उसको आप करने दीजिए, लेकिन your life is in your hand, you are the decision maker of your life. ठीक है, तो मैक्सिमम लोग ऐसी चीज़ें करते हैं। हमारी क्लास में भी ऐसा चलता है कि भाई क्लास में 50 बच्चे बैठे हैं, आगे 20 बच्चे बहुत ध्यान लगा के पढ़ रहे हैं, फर्स्ट क्लास कर रहे हैं, पीछे <clears throat> 20 बच्चे ऐसे हैं जो 100% ध्यान नहीं लगा के पढ़, पढ़, पढ़ रहे हैं, और 5 बच्चे ऐसे होते हैं जो पीछे बैठ के शैतानी करते हैं। तो कई बार ऐसा होता है जो 5 बच्चे पीछे बैठ के शैतानी कर रहे होते हैं वो बाकी के क्लास का अटेंशन अपनी तरफ खींच लेते हैं, बिकॉज उनके पास शैतानी में कुछ इंटरेस्टिंग है करने के लिए। तो अभी बहुत से बहुत बच्चे बहुत कुछ करेंगे, लेकिन आपको ये चीज़ पता करना है कि भाई at the end of day examination तो होना ही है और एग्जामिनेशन होना है और हमको एग्जामिनेशन देना है, तो हमको एग्जामिनेशन के लिए जितना ज़्यादा मैं प्रिपेयर्ड होऊंगा उतना मेरे लिए बढ़िया है। जितना नंबर हमारे ज़्यादा आएंगे उतना हमारे लिए बढ़िया है। और नंबर अच्छे आने का फॉर्मूला क्या है कि बचे हुए टाइम का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन अपनी पढ़ाई के ऊपर करिए। वो सब चीज़ें आप करिए जिससे आपको इंटरटेनमेंट मिलता है, जिससे आपको खुशी मिलती है, जिससे आप मोटिवेट होते हैं, जिससे आपकी हेल्थ अच्छी होती है। अच्छा खाइए, खेलिए, फ़न कीजिए, सॉन्ग सुनिए, जिससे आपको जिसकी भी आपको ज़रूरत है वो सब चीज़ें, अपनी हेल्थ को अच्छा रखिए, सब कुछ करिए।
केवल एक चीज़ नहीं, लेकिन हर चीज़ का एक अनुपात होता है, ठीक है, हर चीज़ का एक रेशियो होता है। अगर हम ज़्यादा फ़नी वीडियोस देखेंगे तो हमारी लाइफ भी फ़नी हो जाएगी, ठीक है। तो हर चीज़ जितना हमको ज़रूरत है उस चीज़ में आप करें, बाकी भी एक्टिविटीज़ करिए, ठीक है, खे-, अच्छा खेलिए, खाइए पिए, फ़न कीजिए, मूवी देखना है मूवी देखिए, लेकिन कोशिश करिए कि हर चीज़ आपके फील्ड से रिलेवेंट हो। मूवी भी देख रहे हैं तो यार कुछ ऐसा हो जिससे हमको यहाँ पे भी कुछ सीखने को मिल जाए। बिकॉज देखिए अभी आपको पता है कि इसमें बताया गया है कि इस बार का जो पेपर आ, आने वाला है वो एप्लीकेशन बेस्ड पेपर है। एप्लीकेशन बेस्ड का मतलब होता है कि जो हमने नॉलेज एक्वायर करी है, जो कॉन्सेप्ट हमने सीखे हैं, इस कॉन्सेप्ट को हम कहाँ पे लगा सकते हैं, कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सब तरीका है जो आपका मिशन है, जो आपकी तरफ लेके जाता है। तो बचे हुए टाइम में अगर आपको सही स्कोर करना है, बिकॉज लास्ट ईयर काफ़ी केसेस ऐसे देखे गए, काफ़ी हमने पर्सनली ऐसे देखे कि काफ़ी बच्चे काफ़ी अच्छा नंबर डिजर्व कर रहे थे, बट लास्ट के दो महीने में वो मिसगाइडेड हो गए, वो अलग चले गए, उनके माइंड से ये निकल गया कि यार अब तो पेपर नहीं होना है, पूरा इंडिया लगा हुआ है, इतने लोग लगे हुए हैं, इतना प्रेशर जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ, तो अब तो पेपर होगा नहीं। लेकिन फाइनली पेपर हुआ, जो कि आपको पता है इस बार भी पेपर होना ही होना है, ठीक है। तो जो कोई कर रहा है उसको आप करने दो। If your goal is to become a doctor, a good doctor, a good human being, तो हर वो चीज़ करिए जिससे अच्छे आप एक ह्यूमन बीइंग बन सकते हो, ठीक है। वो सब चीज़ें अपने अंदर डालिए, वो सारी नॉलेज अच्छे अपने अंदर डालिए जो आपको अच्छा डॉक्टर बना सकती है। लेकिन उन सब चीज़ों को बॉयकॉट कर दिए, पूरी तरह से नेग्लिजिबल कर दिए जो आपके गोल का पार्ट नहीं है। यही एक सही तरीका है बाकी बचे हुए समय को करने के लिए। आपके पास एक एटीट्यूड होना बहुत ज़रूरी होता है। लोग बोलेंगे यार क्या होने वाला है, पेपर होगा कि नहीं होगा। वो भाई पेपर होगा तो एटलीस्ट मैं तो अपनी तैयारी कर रहा हूँ, मैं तो बढ़िया करूँगा। और ऐसा तो होगा नहीं कि पेपर ना हो, ठीक है। हो सकता हो पेपर आगे चला जाए, पंद्रह दिन ज़्यादा आगे चला जाएगा तो पंद्रह दिन हमारे पास और टाइम मिल जाएगा हमारे लिए, तो और अच्छा है कि हम और प्रिपरेशन कर लेंगे और ज़्यादा प्रैक्टिस से आएंगे। तो एक एटीट्यूड आपका ऐसा होना चाहिए कि इफ़ यू आर गोइंग, आप आगे की तरफ बढ़ रहे हो तो कोई आपको पीछे की तरफ पुल ना कर पाए, कोई आपको पीछे की तरफ खींच ना पाए। आपके पास इतना कॉन्फिडेंस हो कि आप सिर्फ आगे बढ़ते जाओ। और यही एक सही तरीका है, सही स्ट्रेटजी है लाइफ में विक्टोरियस बनने का, लाइफ में विक्ट्री को पाने का। और जो भी हमारा मिशन है, हर बंदे का अलग-अलग मिशन है, तो उसमें कामयाब होने का। अगर इस तरीके से करते हो तो 200 नंबर आ रहे हैं, 300 नंबर आ जाएंगे, 400 नंबर आ रहे हैं, 500 नंबर आ जाएंगे, 500 आ रहे हैं तो 600 आ जाएंगे। लेकिन अभी बहुत सी चीज़ें आपके सामने बची हुए टाइम में निगेटिविटी वाली चीज़ें आने वाली है कि यार पता नहीं क्या होगा, गवर्नमेंट ऐसा कर रही है, बहुत ज़्यादा केसेस चल रहे हैं, कोविड चल रहा है, यार बचेंगे तभी तो पेपर देंगे। इन सब चीज़ों से अट्रैक्ट नहीं हो जाना है। बीमारी है, कोई भी समस्या आने से पहले उसका समाधान आता है पहले, प्रकृति इस तरह से चीज़ें चल-, चलती है।
तो बीमारी है तो उसका क्योरमेंट भी है। आपको पता है कि भाई बीमारी तो उन लोगों को लगेगी जो वीक है। मैं डेली आधा घंटा अपनी हेल्थ के ऊपर भी वर्कआउट कर रहा हूँ। I am doing my exercise also, I am doing a little bit of yoga also. Mentally भी पूरा फिट हूँ, बढ़िया खा रहा हूँ, बढ़िया पी रहा हूँ, गाने वाने सुन रहा हूँ, इंजॉय कर रहा हूँ और सारा टाइम मैक्सिमम अपनी पढ़ाई कर रहा हूँ। मेरे पास कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं है जो मुझे पीछे की तरफ पुल आउट कर सकती है। So I am going forward, I am not going to distract in this thing. और ना ही मैं अपने टोटल समय का 24 घंटे का 3 घंटा 4 घंटा इन सब चीज़ों में वेस्ट करने वाला हूँ। बिकॉज आप अगर कहीं ना कहीं अपने अंदर ये सब चीज़ें सुनोगे या ये सब करोगे तो आपके माइंड में जाएगा, फिर आपको डिस्ट्रैक्ट करेगा। सो, हमारी स्ट्रेटजी और हमारा एडवाइस सभी बच्चों को यही रहेगा जो NEET UG की प्रिपरेशन कर रहे हैं friends, keep calm, keep cool, take your responsibility in your hand, don't get distracted by any news, by any controversial messages, don't get distracted, just be focus on your mission. पढ़ाई करते रहिए, खुश रहिए, बिंदास रहिए, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ रहिए। किसी भी टाइप की कोई भी न्यूज़ आपका चैप्टर का पार्ट नहीं है। आपसे क्वेश्चंस में ये सब नहीं पूछा जाएगा कि भाई कौन सा रेवोल्यूशन हुआ था, कहाँ पे क्या हुआ था, कितने लाइक्स आए था, यहाँ पे क्या हुआ था। आपसे आपके टॉपिक की चीज़ें ही पूछी जाएंगी। तो just be concentrated on your topic, just be focus on your topic. So I am going to wind off this session friends. सभी मुझे पता है अच्छी तरह से कि सभी बच्चों को ये सेशन अच्छा नहीं लगेगा और हर क्योंकि सभी बच्चे हर साल टॉपर नहीं बनते हैं, लेकिन जिनको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जाना है, जिनका सपना है अच्छे डॉक्टर बनने का, आप लोग के लिए ये सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ को अगर आप फॉलो करते हो, यू नो बेटर कि 100% आपको सक्सेस मिलेगी। Fine, so this is your time, this is your life, you are your the owner of your life. आप जैसा चाहो वैसा कर सकते हो, बट एज अ मेंटर मेरी एडवाइस यही रहेगी कि जब हमारे स्टूडेंट्स कुछ अच्छा करते हैं तो हमको भी अच्छा लगता है कि यार हम भी कुछ अच्छा कर रहे हैं, कुछ बच्चों को सही रास्ते पे लेके जा रहे हैं। So just be focus on your study, don't get distracted with any news. Lot of things are happening in the world, lot of things are happening in the market. You don't, you are not the world, आप कोई वर्ल्ड नहीं हो, आप कोई मार्केट नहीं हो, यू आर इंडिविजुअल पर्सन। आप अपने फोकस की तरफ चलते रहो। We wish you all the very best for your examination friends. Thank you so much.